हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग? आज अपन ऑनलाइन क्लास इंग्लिश पढ़ना स्टार्ट करेंगे और इंग्लिश की आपकी नई बुक्स आ गई हैं। स्कूल में सभी क्लास वन से लेकर क्लास फोर्थ तक सारी बुक्स आ गई, तो आप स्कूल में जाके अपनी बुक्स परचेज कर सकते हैं। और पहला चैप्टर है इंग्लिश का my family, तो वो अपन आज पढ़ेंगे। तो आइए पढ़ना स्टार्ट करते हैं।
तो बच्चों ये है आपकी पहली आ, आपकी नई इंग्लिश की बुक इंग्लिश रीडर क्लास वन, ठीक है, क्लियर है? तो ऐसी बुक अपनी फर्स्ट कुछ ऐसी दिखती है, इतनी अच्छी फ़ोटो आगे। तो इसमें अपन lesson number one my family पढ़ेंगे। अपना है lesson number one my family, ठीक है। तो अपने फैमिली में कौन-कौन होता है वो सारा पढ़ेंगे। जैसे एक फैमिली है तो उसमें कौन-कौन से लोग हैं वो सारा अपन पढ़ेंगे। जैसे आपकी फैमिली है ना, आपकी फैमिली में कौन है? आपकी मम्मी है, आपका पापा है, या फिर आपके कोई छोटे भाई बहन बड़े भाई बहन हैं होंगे, ठीक है, चाचा चाची होंगे, दादा दादी होंगे। तो वो फैमिली, फैमिली में कौन-कौन से लोग होते हैं वो अपन पढ़ेंगे, ठीक है। <clears throat> तो पहला है <clears throat> hello I am Sunny. Hello मैं हूँ सनी। आई मतलब मैं, एम मतलब हूँ, सनी मैं क्या हूँ, कौन हूँ, सनी हूँ। एक बच्चा कह रहा है, ये बच्चा कह रहा है, ये जो फोटो दिख रही है <clears throat> ये कह रहा है hello I am Sunny, I am six years old, मैं छः साल का हूँ, ठीक है। यानी उसकी एज कितनी है, छः साल की। आप भी बहुत सारे बच्चे होंगे जिनमें जिनकी एज छः साल होगी, ठीक है। तो आई मतलब मैं, सिक्स यानी छः, ईयर्स मतलब ईयर्स ओल्ड मतलब छः साल मेरी एज हो चुकी है, ठीक है, मैं छः साल का हूँ। I study in class first, मैं कक्षा यानी क्लास फर्स्ट में पढ़ता हूँ। जैसे आप अब क्लास फर्स्ट में आ गए हैं, वैसे ही ये बच्चा भी किस में पढ़ता है, सनी भी क्लास फर्स्ट में पढ़ता है। स्टडी मतलब पढ़ना, ठीक है। आई मतलब मैं। मीट my family, मेरी फैमिली से मिलो। मीट मतलब मिलो, माय मतलब मेरी और फैमिली मतलब मेरा परिवार, यानी वो अपने परिवार से अपन को मिलाना चाहता है। <clears throat> चलो आगे बढ़ते हैं अपन। This is mister Piyush Verma. ये कौन है? दिस मतलब यह है पीयूष वर्मा है, मिस्टर पीयूष वर्मा है, ठीक है। तो ये इन इस इनकी तरफ हाथ, ये अपना है सनी, सनी अपने मतलब ये एक इंसान है, इसकी तरफ हाथ करके बोल रहे हैं कि ये पीयूष शर्मा है। तो ये हो गए पीयूष शर्मा और ये हो गया Sunny. He is my father, ये मेरे पिताजी हैं। फादर मतलब पिताजी, ठीक है। ही मतलब पीयूष वर्मा की तरफ इशारा करके सनी बोल रहा है कि ही मतलब वो मेरे, माय मतलब मेरे पिताजी हैं, ठीक है।
He is a doctor, और ये पेशे से क्या है, एक डॉक्टर है। तो देखो लग ही रहा है एक, एक यहाँ पे प्लस का साइन है, मतलब ऐसा हॉस्पिटल में होता है और इन्होंने एक डॉक्टर की पोशाक पहन रखी है, तो यानी सन्नी के पापा क्या है, डॉक्टर है। तो सन्नी बता रहा है ही इज़ ए डॉक्टर, ये एक डॉक्टर है। आगे, he works in his clinic, वो वर्क मतलब काम करते हैं, कहाँ पे, इन हिज, हिज मतलब उनके, क्लिनिक पे, क्लिनिक मतलब वो जगह जहाँ पे डॉक्टर्स पेशेंट्स को देखते हैं, ठीक है। क्लिनिक होता है ना, जैसे अपन बीमार हो जाते हैं तो कहाँ जाते हैं, डॉक्टर के क्लिनिक में तो जाते हैं दवाई लेने के लिए। तो ही वे वर्क्स मतलब काम करते हैं, वर्क्स मतलब काम करते हैं, हिज मतलब उनके क्लिनिक में, तो वे उनके क्लिनिक में काम करते हैं। तो हाँ, आगे बढ़ते हैं अपन अब। He treats the patients and gives them medicine. अब वो काम क्या करते हैं क्लिनिक में, ट्रीट मतलब इलाज करते हैं। क्या करते हैं, इलाज करते हैं पेशेंट्स का। पेशेंट मतलब जो भी रोगी आते हैं जिनको कोई प्रॉब्लम, कोई बीमारी होती है, तो ही ट्रीट्स द पेशेंट यानी वो पेशेंट का इलाज करते हैं, एंड गिव्स देम मेडिसिन्स, और उनको मेडिसिन, मेडिसिन यानी दवाइयाँ देते हैं। गिव्स मतलब देना, देम मतलब उनको, किनको, पेशेंट्स को, ठीक है, और मेडिसिन मतलब दवाइयाँ, ठीक है। तो ये सारी लाइन एक बार वापस पढ़े अपन। This is mister Piyush Verma, ये पीयूष वर्मा है। सनी बोल रहा है ही इज़ माय फादर, ये मेरे पिताजी हैं। ही इज़ ए डॉक्टर, ये पेशे से डॉक्टर हैं। He works in his clinic, ये क्लिनिक में काम करते हैं। He treats the patient and gives them medicine, ये बच्चों, पेशेंट्स यानी रोगियों का इलाज करते हैं और उन्हें दवाइयाँ देते हैं। चलिए पापा से मिलवा दिया, अब मम्मी से मिलवाएगा, ठीक है। तो देखो एक बार फ़ोटो देख लो आप, ये सनी है और ये इसकी मम्मा है। अब देखो मम्मा से देख के लग रहा है पीछे एक बोर्ड है, यहाँ पे बैठी है तेरी मम्मा क्या है, टीचर हैं। तो आगे अपन पढ़ते हैं। This is Mrs Tina Verma, ठीक है, यहाँ पे ई लिखा हुआ था, तो ये इनका नाम क्या है, मिसेस टीना वर्मा, ठीक है। देखो ले जेंट्स के आगे अपन क्या लगाते हैं, मिस्टर, और उनकी वाइफ के आगे क्या लगाते हैं, मिसेस, ठीक है। दिस मतलब यह टीना वर्मा है। This is my, sorry, she is my mother, ठीक है, ये मेरी माता है, ठीक है। क्या है, माँ है, मम्मी है, माता है, आप कुछ भी बोल सकते हो। कोई बच्चा माँ बोलता है, कोई माता बोलता है, कोई मम्मी बोलता है।
तो ये मेरी मम्मा है, ठीक है। शी, अब देखो लड़कों के लिए अपन क्या लगाते हैं, ही लगाते हैं, इसलिए डॉक्टर के टाइम पे उन्होंने ही ही लगाया था। और लड़कियों में अपन क्या लगाते हैं, शी लगाते हैं। तो she is my mother. She is a teacher, और ये पेशे से क्या है, एक टीचर हैं। She teaches in a convent school. एक कॉन्वेंट स्कूल में, कॉन्वेंट स्कूल वो होती है जिसमें जिनको क्रिश्चियंस लोग चलाते हैं ना, जैसे हिंदू होते हैं, मुस्लिम होते हैं, क्रिश्चियन होते हैं, तो क्रिश्चियन जिन स्कूल को चलाते हैं, क्रिश्चियनों की स्कूल को बोलते हैं कॉन्वेंट स्कूल। तो वो एक टीचर्स का मतलब पढ़ाना, तो वो पढ़ाती हैं कहाँ पे, कॉन्वेंट स्कूल में। शी ऑल्सो लाइक्स कुकिंग, और उनको लाइक मतलब पसंद है, कुकिंग मतलब खाना बनाना, तो उनको खाना बनाना भी बहुत पसंद है। तो एक बार रिवाइज कर ले वापस। She is Mrs Tina Verma, ये इनका नाम टीना वर्मा है, ये मेरी मदर है। शी इज़ अ टीचर, वो एक स्कूल में टीचर है। She teaches in a convent school, एक कॉन्वेंट स्कूल में पढ़ाती हैं। शी ऑल्सो लाइक्स कुकिंग, उनको कुकिंग करना भी बहुत पसंद है, खाना बनाना। तो बच्चों आज अपन पहली क्लास में यहीं तक पढ़ेंगे, ठीक है। तो सनी ने अपने मम्मा से खुद, खुद के बारे में बता दिया, अपने पापा के बारे में बता दिया, अपने मम्मा के बारे में बता दिया। तो अब अपने भाई बहनों के बारे में आ, आने वाले पेज पे बताएगा। तो अपन ने पहला पेज पढ़ लिया, अब सेकंड पेज अपन अगली क्लास में पढ़ेंगे, ठीक है। तो आप यहाँ तक इस वीडियो को एक दो बार वापस बार बार रिपीट करके देखो और अच्छे से समझो, और जितने भी वर्ड्स के मैंने मीनिंग्स बताए ना, आप उनको याद करो। जैसे पेशेंट का मतलब रोगी होता है, ट्रीट का मतलब इलाज करना होता है, जितने भी मैंने वर्ड्स बताए तो उनको लर्न करेंगे, ठीक है। और पोएम को रीड करेंगे बार बार, ठीक है। हम आपको पीडीएफ दे देंगे, इसका पेज का चैप्टर की फ़ोटो भी दे देंगे, तो उसमें से देख के आप, अ, चैप्टर को बार बार रीड करेंगे, जोर जोर से पढ़ेंगे, ठीक है। बच्चों घर वालों को सबको सुनाएंगे, ठीक है। और वीडियो को लाइक भी कर दो, शेयर भी कर दो, सब्सक्राइब भी कर दो। और स्कूल में बुक्स आ गई हैं, बुक्स आके ले लें। Thank you, have a nice day.